हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आप लोगों के लिए Supreme Court का एक Judgement डिस्कस करने जा रही हूं जो कि रिसेंटली आया है SCHEDULED CASTES को लेकर के। तो इस Judgement के पीछे का हमें पूरा बैकग्राउंड पता होना चाहिए। वो बैकग्राउंड मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रही हूं ताकि आपको पूरी तरीके से क्लैरिटी निकल के आए इस Judgement के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं एक बार बैकग्राउंड को समझना। हुआ क्या था, बिहार गवर्नमेंट ने, बिहार गवर्नमेंट ने फर्स्ट जुलाई 2015 को एक नोटिफिकेशन इशू किया। आप मोटी-मोटी बातें ध्यान देंगे बस। एक नोटिफिकेशन इशू किया था। ये नोटिफिकेशन किसके कहने पर इशू किया? देखो, जब भी गवर्नमेंट कोई भी काम करती है तो वो किसी कमेटी या किसी कमीशन के रिकमेंडेशन पर करती है। उनको ठीक लगता है तो वो उस रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसे इंप्लीमेंट कर देते हैं। यहां पर हुआ क्या, बिहार गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन इशू किया और उस नोटिफिकेशन के पीछे कौन था, रिकमेंडेशन दिया था, रिकमेंड किया था state backward classes commission. State backward classes commission ने अपना रिकमेंडेशन दिया था बिहार गवर्नमेंट को। वो रिकमेंडेशन क्या था, दो कम्युनिटीज हैं, दो कम्युनिटीज हैं बिहार के अंदर में जिसके बारे में यहां बात हो रही है और रिकमेंडेशन दिया गया था। देखो, एक कम्युनिटी है extremely backward classes, extremely backward classes. बहुत ही सिंपल शब्दों में मैं आपको समझा रही हूं। एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस, यहां पर एक कम्युनिटी हुआ करती थी तंती तंतवा, मैं ब्रैकेट में लिख रही हूं तंती तंतवा, ये एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस में आती थी। इसको क्या कर दिया जाए, बड़ा सा प्लस लगा लीजिए, मर्ज कर दिया जाए with schedule caste, with schedule caste, schedule caste के साथ इसको मर्ज कर दिया जाए। शेड्यूल कास्ट ऑफ पान सवासी, शेड्यूल कास्ट ऑफ पान सवासी, इसके साथ इसको मर्ज कर दिया जाए। ठीक है जी, इन दोनों कम्युनिटीज को मर्ज कर दिया जाए। एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस को शेड्यूल कास्ट ऑफ पान सवासी में मर्ज कर दिया जाए। इससे होगा क्या, देखो बहुत ही इन्होंने ध्यान लगाया और ये किया कि एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस जो है अगर उसको मर्ज कर देते हैं शेड्यूल कास्ट ऑफ पान सवासी के साथ, तो इस मर्जर का इंपैक्ट क्या होगा? इस मर्जर का इंपैक्ट ये होगा कि जो शेड्यूल कास्ट के बेनिफिट्स हैं वो सभी के सभी बेनिफिट्स तंती तंतवा कम्युनिटी को मिलने लग जाएंगे, क्योंकि मर्ज होने के बाद अब तो ये शेड्यूल कास्ट की कैटेगरी में आ जाएंगे। तो यहां पर मर्जर इनेबल करेगा, मर्जर इनेबल कर देगा benefits of schedule caste to Tanti Tantua community. Alright, इस मर्जर की वजह से ये इंपैक्ट आ जाएगा कि SCHEDULED CASTES के जो बेनिफिट्स हैं वो इस कम्युनिटी को, तंती तंतवा को मिलने लग जाएँगे। ये रिकमेंडेशन दिया स्टेट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन ने बिहार गवर्नमेंट को, और बिहार गवर्नमेंट ने इसके बेसिस पर एक नोटिफिकेशन इशू कर दिया। अब देखो यहाँ पर कहानी शुरू हुई, इसको चैलेंज कर दिया, इसको चैलेंज कर दिया गया। जो नोटिफिकेशन इशू किया, इस नोटिफिकेशन को चैलेंज किया। किसने चैलेंज किया? देखिए, challenged by doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar Vichar Manch, challenged by doctor Bhimrao Ambedkar Vichar Manch Patna, Vichar Manch Patna challenge किया। और इसी चैलेंज के बेसिस पर टॉप कोर्ट में जजमेंट आया। क्लियर है? अब यहाँ पर जो जजमेंट आया वो टू जजेस बेंच ने दिया। टू जजेस बेंच ने क्लैरिफाई किया लॉ के ऊपर में। टू जजेस बेंच ने बहुत ही सुंदर शब्दों में क्लैरिफाई किया। इस जज, इस बेंच के अंदर कौन थे? Doctor Vikram Nath, justice Vikram Nath, justice Vikram Nath and P K Mishra, justice P K Mishra. इन्होंने क्लैरिफाई किया लॉ पे, इन्होंने क्लैरिफाई कर दिया था on law, clarify on law. क्या क्लैरिफाई किया? इन्होंने कहा कि देखो भाई, बहुत सीधी सी बात है, बहुत ही सिंपल और सीधी सी बात है कि किसी भी कास्ट को, किसी भी कास्ट को, किसी भी कास्ट को, रेस को और ट्राइब को और ट्राइब या फिर कोई पार्ट इनका, यहाँ टू जजेस बेंच ने क्लैरिफाई किया लॉ पे कि किसी कास्ट को, रेस को या ट्राइब को या फिर इनका कोई पार्ट और ग्रुप, और ग्रुप या कोई ग्रुप हो विद इन कास्ट, कोई ग्रुप हो विद इन कास्ट, रेस, ट्राइब, तो उस पर केवल और केवल पार्लियामेंट ही कुछ कर सकता है थ्रू मेड बाय लॉ। तो यहाँ पर केवल कौन लॉ बना सकता है? अगर किसी कास्ट को, रेस को या ट्राइब को या किसी पार्ट को या ग्रुप को या within caste, within caste, race, tribe कुछ भी इंक्लूजन या एक्सक्लूजन करना है, यहाँ पर अगर कुछ भी इंक्लूजन, इन सभी में कुछ भी अगर इंक्लूजन करना है या फिर एक्सक्लूजन करना है, मतलब कुछ ऐड करना है या कुछ रिमूव करना है किसी कास्ट में, रेस में या ट्राइब में या इनके किसी पार्ट में, या फिर विद इन कास्ट, रेस और ट्राइब अगर कुछ भी इंक्लूजन यानी कि एडिशन या फिर एक्सक्लूजन यानी कि रिमूवल करना है तो वो कौन कर सकता है? Only parliament made by law. तो यहाँ पर ये इंक्लूजन और एक्सक्लूजन कौन कर सकता है? Only parliament made by law, only parliament made by law. Law बना करके केवल पार्लियामेंट ही ऐसा कर सकता है और कोई ऐसा नहीं कर सकता, यानी कि not any other mode, not through any other mode, not through any other mode, कोई और मोड आप इस्तेमाल कर ही नहीं सकते हैं, not through any other mode. तो इस जजमेंट ने ये साफ कर दिया कि अगर किसी कास्ट को, किसी कास्ट में, रेस में या किसी ट्राइब में या उसके किसी पार्ट में या विद इन किसी कास्ट में, रेस में या ट्राइब में कुछ भी इंक्लूजन एक्सक्लूजन होना है तो वो केवल कौन सक-, कर सकता है? Parliament made by law. It can be possible but parliament can do it through law, not any other mode can be used to include और एक्सक्लूड। बात समझ आती है? तो यहाँ पर ये सभी बातें हुई और ये क्लियर हो गया लॉ के पॉइंट पर कि ऐसा ही हम यहाँ पर कर सकते हैं, इसके अलावा हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में ये कहा, supreme court held that, supreme court held that state not tinker, state not tinker. आप नोट करेंगे, supreme court held that state not can not tinker with schedule caste list, state can not tinker with schedule caste list.
Can not tinker with schedule caste list. Supreme Court ने ये कहा कि भाई देखो, स्टेट नहीं कर सकता है कोई भी चेंजेस इंक्लूड करना, एक्सक्लूड करना है, स्टेट का काम नहीं है, प्लीज आप इसको पार्लियामेंट के पास रहने दीजिए, ये आपका काम नहीं है। तो state can not tinker with schedule caste list. तो आप यहां पर इसको एससी मत लिखिए क्योंकि Supreme Court को हम यहां एससी लिख रहे हैं, तो आप इसको लिख लीजिए schedule caste, schedule caste list. State tinker नहीं कर सकता, यानी कि कोई भी बदलाव नहीं कर सकता है, कोई चेंजेस नहीं कर सकता है state with schedule caste list, जो कि नोटिफाइड है under article 341 of constitution of India में। तो आप यहां लिख लीजिए supreme court held that, supreme court का Judgement आया, ये कहा held that state can not tinker with schedule caste list notified under, notified under article 341, article 341 of constitution of India. तो ये हमारा पूरा पूरा Judgement का बैकग्राउंड हमने समझा। एक बार क्विकली देखते हैं। Supreme Court का एक Judgement आया SCHEDULED CASTES को लेकर के। Supreme Court ने स्टेट को फटकार लगाई कि आप कोई फेरबदल नहीं कर सकते हो अपनी मर्जी से SCHEDULED CASTES LIST के अंदर, वो केवल और केवल पार्लियामेंट का काम है। अगर किसी कास्ट में, रेस में, ट्राइब में या उसके किसी पार्ट में कोई भी बदलाव करना होगा, इंक्लूजन एक्सक्लूजन करना होगा, तो वो कौन करेगा? सिर्फ वो केवल पार्लियामेंट करेगा, किसी अदर मोड के थ्रू वो नहीं हो सकता है। जबकि बिहार गवर्नमेंट ने एक नोट, ऐसा ही एक नोटिफिकेशन SCHEDULED CASTES में मर्ज करने के लिए एक कैटेगरी को इशू किया था, जो कि 1 जुलाई 2015 को इशू हुआ था। Supreme Court ने यह क्लियर कर दिया कि ऐसा आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं अपनी मर्जी से, स्टेट कभी भी नहीं कर सकता है, पार्लियामेंट लॉ बना करके कर सकता है, स्टेट का कोई डोमेन नहीं है, ये, ये स्टेट का एरिया नहीं है, स्टेट का डोमेन नहीं है, तो स्टेट इसके अंदर में इंटरवीन ना करे तो बेहतर होगा। बात समझ आई है? होपफुली आपको ये Judgement अच्छे तरीके से क्लियर हुआ होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो, तो वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। इसी तरीके के और वीडियोस आप Judgement से रिलेटेड चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं ऐसे ही Judgement के वीडियोस और आप लोगों के लिए यूजफुल बनाने के लिए लेकर के आती रहूंगी। Thank you so much. Channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए डिस्कशन के लिए के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।